I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart up on the shelf. Do you remember the things?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सबा और आप देख रहे हैं Saba G health and beauty tips channel. आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने हाथों को बेटासिन एन क्रीम के जरिए से किस तरीके से बहुत ज़्यादा गोरा कर सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, ये चालीस रुपए की ट्यूब को किस तरीके से आपने इस्तेमाल करना है कि आपके हाथ इतने ज़्यादा गोरे हो जाएंगे ट्यूबलाइट की तरह कि आपका रिश्ता सिर्फ हाथ देखकर ही पक्का हो जाएगा। किसी की नज़र चेहरे पर तो बाद में ही पड़ेगी, पहले हाथ और पैरों के ऊपर ध्यान जाता है। अगर आपके हाथ और पैर बिल्कुल ट्यूबलाइट की तरह चमक जाए, काले जोड़ भी चमक जाए तो आप मेरे से खुश हो जाएंगे ना। तो चलिए फिर आज के वीडियो में मैं आपको बता देती हूँ कि बेटासिन एन क्रीम को किस तरीके से इस्तेमाल करके अपने हाथों को बहुत ज़्यादा गोरा करना है। तो एक बाउल लेंगे, सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक अदद टमाटर। छोटे साइज़ का एक टमाटर ले लीजिए, आपके हाथों के लिए काफ़ी रहेगा। इसमें से तकरीबन एक चम्मच जूस निकलना चाहिए। टमाटर के अंदर का ये जो खट्टे वाला रस होता है ना, ये एक चम्मच लेंगे और इसमें एक ही चम्मच ऐड करेंगे बादाम का तेल। उसके बाद हम इसमें एक चम्मच ऐड करेंगे चीनी। ये थोड़ी सी दरदरी होनी चाहिए, पाउडर भी नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे हमारा स्टेप वन बन के हो जाता है तैयार। आपने इसको अपने हाथों के ऊपर लेना और अच्छे तरीके से करनी है स्क्रबिंग, और स्क्रबिंग आपकी सात मिनट तक होनी चाहिए। घड़ी के हिसाब से, टाइम के हिसाब से क्लॉक की तरफ देखते जाएं और सात मिनट के लिए अपने हाथों का अच्छे तरीके से, भरपूर तरीके से मसाज करिए। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि आपने बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, वरना हाथ बहुत ज़्यादा रेड हो जाएंगे, हाथ ड्राई भी हो सकते हैं, हाथों के ऊपर लाइंस भी पड़ सकती हैं और हाथों के ऊपर खारिश भी हो सकती है। तो डरने की ज़रूरत नहीं है, चीनी ही है, कोई ऐसी वैसी चीज़ नहीं है। हल्का हाथ आपने रखना है, ज़्यादा दबाव, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। हल्के हाथों से आपने सात मिनट तक का मसाज करना है। देखिए मैंने स्पीड काफ़ी तेज़ करते हुए सात मिनट का मसाज कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पे हमारे सात मिनट हो जाते हैं कंप्लीट। अब नीम गर्म पानी से अपने हाथों को अच्छे तरीके से वॉश कर लें, अपने साबुन का इस्तेमाल नहीं करना। मैंने अपने हाथों को अच्छे तरीके से वॉश कर लिया ताकि ऑयल की जो चिपचिपाहट है ना वो ख़त्म हो जाए और हमारे हाथों के ऊपर चिपचिप नहीं रहे। अब हम आते हैं बेटासिन एन क्रीम की तरफ। इसको आपने क्या करना है, बेटासिन एन क्रीम आपको चालीस से पचास रुपये की फार्मेसी पे मिल जाती है, मेडिकल स्टोर पे मिल जाती है, घरों में भी अवेलेबल रहती है। तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन इसको वाइटनिंग के लिए किस तरीके से इस्तेमाल करना है, इसके लिए स्टेप वन मैंने आपको बता दिया है, ये आपने कंप्लीट कर लेना है। इस तरीके से जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे ना तो आपके हाथ ट्यूबलाइट की तरह चमकेंगे और सिर्फ तीन दिन में आप अपने हाथों को इससे गोरा कर सकते हैं। जी हाँ बिल्कुल, सिर्फ तीन दिन में। कोई शादी को फंक्शन नज़दीक आ रहा है ना, तीन दिन इसको करिए और फिर मुझे बहुत सारी दुआएं दीजिएगा। ये देखिए बिल्कुल थोड़ी सी मैंने मटर के दाने के बराबर जो है वो ये क्रीम ली है, तो आपने इतनी सी क्रीम लेनी है, इसको अपने हाथों के ऊपर हल्की हल्की फैलाना है और अपने हाथों के ऊपर लगा के सो जाना है। सारी रात के लिए सिर्फ ये नाइट ये क्रीम आपके हाथों के ऊपर लगी रहेगी। मॉर्निंग में उठ के अपने अपने हाथों को वॉश कर देना है। तीन दिन के इस्तेमाल से आपके हाथ बहुत ज़्यादा नरम हो जाएंगे, मुलायम हो जाएंगे, चमकदार हो जाएंगे, हाथों में ग्लो आएगा, ड्राइनेस खत्म हो जाएगी, डलनेस खत्म हो जाएगी, टैनिंग खत्म हो जाएगी, हाथों के काले जोड़ चमक जाएंगे।
ये सिर्फ बेटासिन एन को इस्तेमाल करने का तरीका है। तीन दिन में अपने हाथों को जितना चाहे आप गोरा कर सकते हैं, आपकी मर्जी पे डिपेंड करता है। जब आप, आपको लगे कि हाथ बहुत ज़्यादा गोरे हो गए तो आप इसका इस्तेमाल बंद कर सकते हैं और सिर्फ स्टेप वन को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये आपने रेगुलर एक हफ्ता करना है, तीन दिन में आपको भरपूर किस्म के रिजल्ट मिल जाएंगे, लेकिन आप सात दिन का ये कोर्स कंप्लीट करेगा। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगेगी। लेसन की तरफ चलते हैं। लेसन में आपको ये कहना चाहेंगे कि सारी दुनिया का सुकून एक तरफ और अल्लाह से अकेले में बात करने का सुकून एक तरफ। इस बात पर गौर करिए, अपना ढेर सारा ख्याल रखिए, अपनी मुश्किलात, अपनी मुसीबतें, अपने मसाइल अल्लाह ताला से अकेले में बयान करिए, उससे दुआ करिए, वो सुनने वाला है, बेशक बहुत ज़्यादा रहमत करने वाला है, वो गफूर रहीम है। इस बात पर गौर करिए, अपना ढेर सारा ख्याल रखिए। इंशाल्लाह मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, आबाद रहिए, हंसते मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए Saba G health and beauty tips. अल्लाह हाफिज़।